मा अन्य अध्यक्ष जी हुए हर वक्ता ने चर्चा के शुरुवात जनादेश की व्याक्षा करते हुए की दो परस पर विरोधी व्याक्षा है इस सदन में जनादेश की रखी गई ही सत्ता पक्ष का कहना है कि ये जनादेश गठबंधन की सरकार के लिए था कोईलीशन के लिए था मेरी और से प्रतप्रश्न पूछा गया है कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलीशन के लिए था ये प्रश्न अभी तक अनुपतरी था मैं उम्मित करूंगी कि कल पधानमंत्री जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलीशन के लिए था अध्यक्ष जी जनादेश की जो व्याख्या चाहें आप स्विकार करें लेकिन एक द्रिश्य जो इस सदन में उपस्यत हो रहा है उसकी अंदेखी आप नहीं कर सकते आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और विखरा हुआ विपक्ष होता था लेकिन आज विखरी हुई सरकार है और एक जुत विपक्ष है क्या ये जुश्य अपने आप में जनादेश की अवहेलना की फुली कहानी नहीं कह रहा लेकिन अद्यक्ष जी ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज्य का सही अधिकारी अपने राज्या अधिकार से वंचित कर दिया गया त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी राज्यक्ष करते बनवास दे दिया गया त्रॉपर में यही घटना धर्मराज युधिश्टर के साथ घटी थी जब धूर्ट शक्णी के दूष्ट चालों ने राज्य के अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था अध्यक्ष जी यदि एक मन्थरा और एक शक्णी राम और युधिश्टर जैसे महापुरुशों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं तो हमारे खिलाब तो कितने मन्थरा है और कितने शक्णी करते हैं हम राज्य में बने कैसे रह सके था अध्यक्ष जी शाद राम राज्य और सुराज्य की नियती ही यही है प्लीज अध्यक्ष जी अध्यक्ष जी राम राज्य और सुराज्य की शायद नियती ही यह है कि वो एक बड़े जटके के बाद मिलता है और इसलिए मैं पूरे विश्वास से कहना चाहती हूँ कि जिस दिन अठाइस तारीक की दोपहर को मेरे हदर्ण ये नेता अकल बिहारी वाजपई ने इस सदन में रानवंत्री पत्से अपने त्याद पत्र की घोशना की थी हिंदुस्तान में उस दिन गाम राज्य की भूमी का तैयाद हो गी तौर दर्शन के सामने जीवंत प्रसारन देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके अठापत्र की घोशना के साथ करह उठ्यात है ये अन्याय हुआ है है लेकिन अध्यक्ष जी अन्याई कभी ये स्वीकार नहीं करता कि वो अन्याई कर रहा है अन्याई तो अपने स्वार्थ को सिध्धान्त का बाना पहिना कर इस तरह प्रस्तुत करता है जैसे सबसे बड़ा न्याई कर रहा है और यही सदर में घटा धर्म निर्पेक्षिता का बाना पहिंकर हम पर सामप्रदाइक्ता का आरोप लगाकर ये तमाम लोग एक साथ हो गए एक जित हो गए तहद हमेरे नेताने उस समय धर्म निर्पेक्षिता बनाम सामप्रदाइक्ता पर राष्ट्रिय बहिस होनी चाहिए चाहते हैं हम हम चाहते हैं कि इस देश के सम्विधान निर्माताओं ने धर्म निर्पेक्ष्टा की क्या कल्पना की थी और इस देश के शासकों ने उसे किस वरूप में ढाल दिया इस पर राश्ट्य भहिस होनी चाहिए अब दक्स जी हम सामप्रदाइक हैं हाँ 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 हम साम्पदाइख हैं क्योंकि हम बंदे मातरम गाने की वकालत करते हैं हम साम्पदाइख हैं क्योंकि हम राश्टिय ध्वज के सम्माल के लिए लड़ते हैं हम साम्पदाइख हैं क्योंकि हम धारा 370 को समाथ करने की माइन करते हैं हम साम प्रदाइक है, हम साम प्रदाइक है, क्योंकि हम हिंदुस्तान में कुर्ट चला के वंच और वर्धन का की बता लखता है हाँ, अद्धिक्ष्टी हम साम प्रदाइक है, क्योंकि हम हिंदुस्तान में समान नागरिक सक्टा बनाने की बात करते हैं अध्यक्त जी जो कि हम काश्मीरी शर्मार्खियों के धर्द को जबान देने का अध्यक्त जी यह सद्वा है यह धर्मने पेच है दिलेंगी सर्दों पर तीन हमासिखों का कत्यां करने वाले वाले क्या व्याज़ी नहीं हूँ मुझ को मंदित जाने से रोका गया है एक हमें जमें पर शाल हैं क्यों जाल हो पॉर बरत हैam जानकारी के लिए बता दूँ भारतिय जनका पारिटी ने तो रान मंदिर का शिलान लास एक हरिजें से करवाया तो अध्यक्ष जी मैं कह रही थी ये सेकुलर हैं ये कॉंग्रेस जन्द दिल्ली की सडकों पर तीन हजार सिक्षों का तक्रियाम करने वाले ये कॉंग्रेसमें सेकुलर हैं और आप दिहार के साक्षी हैं अध्यक्ष जी मुस्लिम और यादर का छोड़ वाइचातर माई की वाजनी करने वाले ये जलता दल्वाले सेकुलर हैं हाँ क्या सभावत दीजिए मैं नहीं जानता कि सदन में कितने अध़क्ष काम कर रही है है मैंकि वाल आपके नंवेदन कर रहा था कि कोई सदस्य अगर बोल रहा हो तो दूसरे सदस्यों को कम से कम हमारे जैसे लोगों को यह अनुम्त देनी चाहिए कि उनकी बात हम सुन सके मैं नहीं जानता किस रोश में ये लोग बोल रहे हैं, आप से बहुत से रोश वालों को मैंने देखा है, तो रोश उनको में देखा है, इसलिए मैं को याको सबागत जी को ले कह रहा था, जब सुश्मा जी बोल नहीं है, उनकी बात को सुनना चाहिए, और जिनको उत्तर दे गोलीयों से भूलने वाले ये सपा वाले सेकुलर, चकमआ शरणारतियों को भगाने वाले और घुसपैटियों को बशाने के वकालत करने वाले ये 75 सेकुलर है, सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी, कि हम अध्यक्षडी कि कि चुप्टी हम अपने हिंदू होने पर शोंम महसूस नहीं करते हैं इसलिए हम कमिनल हैं इसलिए हम सामसदाइब और इस देश में जब तक आप अपने हिंदू वोने पर शर्मिंद गी महसूस नहीं करते हैं आपको इन तथा कतित बुद्धी जीवियों से सेकुलर होने का सेटिफिकेट नहीं मिल सकता सेकुलर्जम की हमारी परिभाशा यह है कि एक हिंदू अच्छा हिंदू हो एक मुसल्मान अच्छा मुसल्मान एक सिख अच्छा सिख हो एक इसाई अच्छा हिसाई और सब अपने अपने पंथों का अनुसरन करते हुए एक दूसरे के धर्मों का आदर कर यह हमारी लेकिन इनका सेकुलर्जम हिंदू को गाली देने से शुरू होता है और अगर आप उस गाली देने के कारतम में शिर्कत नहीं करते तो आप सेकुलर हो ही नहीं सकते और मैं कहना चाहती हूं सरकार या ना सरकार हमें सेकुलर्जम की ये परिभाशा मानने नहीं अध्यक्षी आज से पहले तो केवल हिंदुत पर प्रश्चन लगा जाता था हिंदुत शब्द के हमसे मायने पूछे जाते थे लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आखें दबदबा गई जब इस सदन में भारतियता शब्द पर भी प्रश्चन ल लेकिन इसी सदन में चर्चा के दोरान ता गया मैं तो बहुत कद्र करती हूं मुरासली मारेंजी के लेकिन उन्हों ने कहा विया डिफरेंट आप कौन सी संस्कृति की बात कर रहा है भारत भारत ये भारत ये ता क्या होती है मुझे था शायद इन में से कोई बोदेगा ए बता नहीं क्यूं कौर्वों की सभा के भिश्म पितामे की तरह आप भी मौन सादे रहें अध्यक जी मैं अपने मित्र मुरासली मारेंजी से बहुत अदब से ये कहना चाहूंगी भारतियता के माने कहीं पूछने जाने की ज़रूरत नहीं है अरे भारतियता कार्थ यही है कि भारतियता के माने ये है कि जम्मू के राजमा चावल और पंजाब की मक्की की रोटी से लेकर डख्षन के इडली डोसे तक सारे आहर भारत वर्ष के आहर भारतियत आतार्थ यही है कि अमरनाथ से लेकर रामिश्वरम पर सारे तीर्थ भारत वर्ष के तीर्थ हैं आप पूछते हैं कि एक संस्कृति के क्या माइने हैं अच्टिक एक संस्क्ति के माइने नहीं ज unlucky कि श्व का भक्त अमरणाथ का triple Λयिक की काराण कह Alcohol पश्चिम बंगार में जनने क्व एंसी चेकर जी अपने बेड़े का नाम सोम नाथ ् है यही है एक संस्क्ति धब यही है एक संस्क्रति मुझे संस्क्रति का अधारण कहीं शब्द कोशों में देखने की जरूरत नहीं है वो इस सदन में परिदक्षित हुए लेकिन अध्यक जी सवाल यह है कि यह किसी सामप्रदाइक्त के नाम पर इकठे नहीं हुए है यह भी एक ओड़ा ऌए वाना है यही कठे हुए हैं अपने गुनाहों के कारई है यही कठे हुए हैं एक दूसरे को बक्ष देने की सौधबाजी के कारई है ये साफ नब भूपर हुई हुई सांज़दारी नहीं है अद्यक जी ये चारा कांदो हवाला कांदी की सांज़दारी है का सोग्दादी को उखनाए में चाहिए इशारा समझना चाहिए मैं किसी सांज़दारी की तरफ दिक्र कर रही अद्यक जी ऐसे नहीं हुआ कि कॉमन मिनमम प्रोग्राम में एक शब्द करप्शन के पैंडिंग केसिस के बारे में नहीं यह ऐसे हो गया आखिर चार लोग बैठे सारी चीज़ों पुर चर्चा हुई लेकिन पूरे प्रोग्राम में से बोफोर्स गायब है सेंट केंगज गायब है जेंम गायब है शूगर स्क信ाडर गायब है शूगर कंच के शुपर बहिए प्रतो ग्राम में आज उसकी उपर एक शब्द जार मिंतरी के उपर कहते हैं प्रदानमंत्री लोब टेक इस ओन कोर्स कोई बचेगा नहीं केवल मुक्के मार कर कह देने से यह नहीं होगा अध्यक जी आचरण क्या बोलता है यह देखने वाला है आज भी यूरिया स्केम में अफसर पकड़ेगा है लेकिन दोनों के रिष्टेदार दोन अध्यक जी यह कहते हैं रामगिलास प्रस्वान कहते हैं यह सरकार चलेगी आज यहां कहा जाता है यह सरकार चलेगी नहीं दोरेगी पांच साल तक रहेगी अरे मैं पूछना चाहते हूं मैं पूछना चाहते हूं मेरे नेता ने तो नहीं कहा बयान तो पहला बीजुपटनायक काया पहला बयान इस गवेंट विल नोट लास्ट किस घटक के है वो भाज्पा की बुद भित्हाजारी क्या बयाना आया जोई में चाहें के कि चुनाव के लिए साथ महीने से एक साल के बीच में तयार रहना चाहिए ये बयान भाजपा की तरफ से तु नहीं आया इतने एंटर विरोधों के साथ जो सरकार चल रही है क्या सांजे नाराण दत्तिवारी और मुलाहिम सिंग आदव में मैं पूछना चाहती हूँ क्या सांजे आगे है बीचू पतनायक जी आधने और जेभी पतनायक में क्या सांजे ममता बैनर जी और सोमना चेटर जीवे मैं पूछना चाहती हैं उत्तरा खंडी महिलाओं के सम्मान का सौधा करके नार अरगत तिवारी मुलाम सिंग की बदल में क्यों बैचे हैं कभी नाथ के हितों के अंदेखी करके करुणा मिधी ने देवे गावरा को निका क्यों स्विकार किया मंता जी अपने घावों की पीड़ा भूलकर आप सोमना जी के साथ मतदान पेशर कर रही है हाँ ठीक है ठीक है ठीक है मंता जी आपको बोलना एसके ले डवांस नोटिस देने की कोई जरूरत नहीं है इसी सदन में नर्सिंग राओ जी की सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान हो रहा थी मैं वहां से बैठी देख रही थी एक वील चेर के ऊपर मता जी को लाया गया था यहीं बैठी थी वह चोटों से आए बुखर के कारण काप रही थी बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं ने उन्हें लाल कंबल उड़ाया था वहां बैठी हुई मैं उस समय लोगातियों की हिंसक प्रवट्टी को कोस रही थी मुझे मालूम है मनताजी के विरोध के स्वर बहुत मुखर होते हैं लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को मान्यता देते हैं हम उनके आवाज को गैख करने के लिए उन पर हमला नहीं करते इसलिए पूछला चाहती हूं मुंता जी से आज कई सदन में CPM के साथ बाइट कर मतदान करेंगी और पश्चिम बंगाल में जाकर उनके विरोध की राजनित करेंगी ये कैसी सांज है मुंता जी ये कैसा धट बंगा अध्यक जी मैं जिक्र कर रही थी कि के नों फिट्विक्तियों में अंकर विरोध नहीं है जो कारकमों में अंकर विरोध जलगता है वो तो माशाओला है जब इनका प्रोग्राम आया, मैंने उसको आदि से अंत तक पढ़ा, एक बार मुझे लगा कि कुछ गलत पढ़ा गया, ये हो नहीं सकता, मैंने उसको दुबारा पढ़ा, और पढ़ने के कुरंट बाद मेरे मुझे निकला, वहाँ भारत के कम्मुनिस्ट साथियों, तुमने लेनीन से येलसिं तक का सफर एकी सप्वता में पूरा कर लिया, अध्यक जी, कोईलीशन के कंस्ट्रेंस को मैं समझ सकती है कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है कुछ चीजों में सांचेदारी करनी पड़ती है मगर कोई शिर्शासन करके कलाबा जिखा जाएगा इसके उम्में पैस अद्दक जी इसमें लिखा है इंशोरेंस सेक्टर निजी करन उसका कर दिया जाएगा और खौरन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा मैं तो हैरान हुई क्योंकि एक साल पहले की बात मुझे जस्की तस्यात थी कहां गए चत्राननमिश अद्दक जी आपके माध्यम से बताना चाहती हूं मैं राज्यसभा में याचिका समिती की अध्धिक्षा थी कमेटी और पेटिशन की चेर परसन थी हमारी समिती के सामने एक याचिका गायर थी एक पेटिशन प्रस्तुत की गए जिसमें ये निखा गया था कि एल आईसी जी आईसी इंशोरंस सेक्टर को जो प्राइविटाइज करने की एक सिफारिश मलहोत्रा कमेटी की तरफ से आई है वो लागू नतीजा ये थी वो पेटिशन और मैं आपको चौका दूँ ये बात कहकर वो पेटिशन किसी और ने काउंटर साइन नहीं की थी एक केंपी को प्रस्तुत करनी पड़ती है ये संयोग है कि चत्वरानन मिश्र राजी सभा से मेरे साथ लोग सभा में आए हैं दो चार दिन में शाइद के मंत्री भी बनने वाले हैं वो पेटिशन काउंटर साइन की थी चत्वरानन निश्र नहीं और अध्यक्षा जी मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लिमेंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस पेटिशन ये पेटिशन इंट्रक्ष्वस हो जाएगी इसलिए कम से कम इंटेरिम डिरेक्षन गर्म्मेंट को दी जाए कि ये इंप्लिमेंट नहीं हूँ पेटिशन कमेटी के अध्यक्षा के नाते मैंने सरकार को डिरेक्षन दी था कि जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आ जाया हम बहुत जल्दी इस कमेटी की रिपोर्ट देंगे तब तक मलहुतरा कमेटी की सिफारिशे लागू न की जाए और इस याचिका समिटी ने इस याचिका समिटी ने इस याचिका पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पुलिटिकल पाइटिस के लोगों को बुलाया था सारे राजनातिक दल के प्रतंजिया थे इसमें क्या बहुत करें हैं अध्यक जी प्रीमियर घटा किस युनाइटिट फ्रेंट का जनता के लिए जिनकी सिफार है जिनके प्धाना चाहता तो आप मिनिस्टर है बोलिए अगर कोई अब्जेक्स ने बूल बात है तो यह आर मिनिस्टर ना हो वो रेफर कर रही है एक ऐसे डॉक्यमेंट को जो हाउस में ले किया जा चुका है इसमें क्या है अध्यक जी उसी को उन्होंने बता उस प्रतिवेबिल से कुट करें यह तो आजादी है यह कोट कर सकते हैं यह आपको रून बताईए नहीं कोट कर स मैं देवे गाउडा जी सुनना चेकर जी और चकुरान और मिश्ट को सुना कर दुबारा कहना चाहूंगी मेरी पार्टी का पॉलिसी तो भारतियों के लिए खोल दो फॉर्नर्स के लिए मत खोलो लेकिन आप भी पार्टी का पॉलिसी पढ़कर सुना रही हैं को आप इसको के वल यह पढ़कर बता रही हूं कि सत्ता की दोर में मद्भूश होकर आदमी इतनी उलट वाजी भी खा सकता है कि पचास साल तक जिनमीतियों को लेकर आपने राजनीत की हैं आज वो राजनीति टोटल की टोटल एपसलूट की एपसलूट आप छोड़ देंगे सिर्फ इसलिए कि सत्ता लोलुता की दोर में यां एंटी बीजे पिस्तांस के अंदर आपको कॉंग्रिस के साथ बचना है आपको जनता दिल के साथ बचना है इसलिए मैं आपसे कह रही हूं अध्यक जी यहां सदन में यह छोड़ सकते हैं लेकिन बाहर जब अपने अपने छेत्रों में जाएंगे इनका कारकरता इन्हें छोड़ने नहीं देगा और यह अंतर बिरोद इस सर्कार को गिराने का कार जोड़ को आये यह शरतale की भूमिका नहीं निबहारे यह ललिता पवार की भूमिका निभारे यह लल्जठा पवार की बखूमीका निभारता इनकी है इस लिए भाई शरद यादर से कहना चाहूंगी कि ये प्रयोग नहीं है मैं भाई शरद यादर से केवल इतना कह रही थी ये प्रयोग नहीं है ये प्रयोग आपके गुरू राज नारायन जी पहले कर चुके हैं 20 दिन के अंदर कॉंग्रिस ने समर्थन वापस लिया था और मेरे आधान ये नेता चंद शेकर जी बैटे चार महीने के अंदर इन से समर्थन वापस लिया था अपके विश्वास कर रहे हैं कई आफ जार आपके विश्वास कोई आधान होना चाहिए इतिहास सभी कुछ नहीं सीखा और में अद्रस की बात क्या करूँ मैं और में मंग्रिस की बात क्या करूँ मैं तो भाई शरद यादम सा ही पूचु लूग भाईया, अपने समाजवादियों का इपिहास भी तो है, अभी कह रहे हैं शरद यादा, डॉक्तर लोहिया यहाँ पर थे, समाजवादियों के पास तो डॉक्तर लोहिया की दो रेडिमेड उक्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हर समय मौझूद है, पहली डॉक इसको हराने के लिए शैतान से भी हाथ मिलाना चाहिए और दूसरी कहे थे डाप्तर साहब सुधरो या तूटो तो अध्यक जी अब तो कॉंग्रेस की जगे भाजपा को फ्रेम में रखकर शैतान से हाथ मिलाने की वखालत करना है शरत जी मगर फोले दिन की बात है जब होगा सुधरो या तूटो और हो भी क्यों नहीं शरत याद हो बहुत सही बात है 65 लाक वाले मंत्री मंदल में और 3 लाक वाले बंदल में तो क्यों नहीं बोलेंगे क्यों नहीं बोलेंगे मिश्चित तोर पर चंद दिनों की बात है जब यह होगा सुधरो याद पूतो इसलिए मैं एक बात कहे कर अपनी बात समात करना चाहूंगे अध्यक्ष महुदा यह जो यह जो कहा जा रहा है कि सर्टार पांच साल चलेगी पांच साल चलेगी नहीं अध्यक्षी इस पुलिटिकल औरकेस्ट्रा विल डिसपर्स इवन बिफोर इस शो बिगिन्स वे आर सो यूस्टू सिंगिंग यह जो एक सामुहिक मंदली एक समुह गीत गाने के लिए आ जादी हैं कि गेप शुरू होने से पहले यह शिराजा बिखर जाएगा लेकिन हाँ जितने दिन ये देश आपके हाथ में रहे इश्वर इस देश की रख्षा करें यह प्राइब करते हुए लो विश्वास मत कादिरों के